गुड मॉनिंग स्टुडेंस सुप्रभात मेरे बच्चों कैसे हो आप है ना अच्छे होगे अब ये देखो ये किस चीज का पिक्चर है बताओ ये आपको देखने से ही लग रहा है बारिश का है या जहरने का है है ना आप ये देख सकते हैं तो जहरने के पास भी ऐसे गिर रहा है ठीक है और लेकिन इसकी चीटे जो है ना यहां तक ऐसे ऐसे पड़ रही है अब हम देखेंगे क्या कभी आपने अपने उपर से गिरता पानी या जहरना देखा है पानी तो गिरता है जब आप घर पे भी बातरूम में नहाते हो शावर राओन करते हो तो उपर से पानी गिरता है ना अच्छा लगता है ना वच्चों को शावर में नहाना उसी तरह से क्या आपको जूला जूलने में डर लगता है या मज़ा आता है आप बताओ आपको जूला जूलने में डर लगता है या मज़ा आता है ये दो कोशन्स आपको पेरेंट्स को बताने हैं ठीक है हो सकता है गर्मियों के छुट्टियों में आप कहीं पे हिल स्टेशन्स में जाते होंगे तो आज हम यही जानेंगे इस पोयम के अंदर यह देखो मैंने जूम कर रखा है ताकि मैं आपको एक एक वर्ड जो है ना पढ़के बतापा हूँ जर जर जरना बहता रे सुनो वह क्या कहता रे सावन आया वारिश लाया जूला जूलो कहता रे जटपट जूला बांधो रे फिर जटपट चड़ जाओ रे धका मारो जोर से जूला उपर जाओ रे यह आपने अल्रड़ी देखा होगा आप मेंसे बहुत सारे बच्चों के घर में जूला भी पेरिंस लगा जते हैं बच्चों के लिए छोटे बच्चों के लिए आपने देखा होगा जूले को हिलाने के लिए हमें पीछे से धक्का देना पड़ता है तो यहां पे बताया कि सावन के मौसम में जब रिशी होती है तो जूड़ेसे में बहुत मजँ आता हैं तो यह आप tuna कुछ देने पहले आप ने आपने अन्यू मने अपना अलग sound होता है जिसको define किया गया है जिसको already fix किया गया है कि इसका sound ऐसा है तो जरने का sound किया है जर जर है सुनो वह क्या कहता रहे अब जो आवाज कर रहा है जरना तो कभी कह रहा है कि सुनो वह क्या कह रहा है आपसे ठीक है कि हर आवाज का कुछ न कुछ मतलब होता ह सावन आया बारिश लाया सावन का मतलब होता है मौनसून या जो आपका रेंग सीजन होता है उसको कहते है सावन आया बारिश लाया जो सावन है वो क्या लाता है अपने साथ बारिश लेकि आता है जूला जूलो कहता रहे अब सावन के टाइम पे आपने देखा होगा जूला जूला जाता है जैसे आप हमारे नौर्थ इंडिया में तीज का फेस्टिवल मनाया जाता है जो कि सावन के महिले में ही मनाया जाता है और तक जूला बांदा जाता है एक तरीके से हैं तो यानि सावन में जूला जूलने क अलग ही मज़ा होता है और सावन जो हमारा सीजन है ठीक है मौसम है वो हमें बताता है कि जूला लगा लो अब आप की जूलने का वक्त आ गया है जटपट जूला बांधो रे जटपट याने जल्दी से ठीक है जूला बांधो रे बांधना पता है आपको जूला पता है फिर जटपर चड़ जाओ रहे। फिर मांने के बाद उस पे जटपर चड़ जाओ या जटपर या बहुत जल्दी से चड़ जाओ या चड़ना ठीक है। धका मारो जोर से अब जूले को चलाने के लिए या जूलने के लिए पीछे से कुणो कोई धका मारेगा। तो इसमें बताएगे धक्का याने पुश करना है मारो जोर से जूला उपर जाओ रहे अब जूले को कह रहा है कि धक्का तो तुम्हें मार दिया गया है अब तुम्हें उपर जाना है ठीक है तो ये वाली पोयम जो है आप इसमें जह अक्षर का उचारन देखेंगे तीक इस जहरना में जह है जूला और जूलो में जह है जटपट जूला इन दोनों में भी जह है और जूला यहाँ पर अगें जूला वर्ड दिया हुए तो इन सब अक्षरों में जो रेड कलर से लिखे हुए ये सारे जह वार्ण के अक्षर है शब्द है ठीक है तो ये वाली पोयम आपको थोड़ी सी लर्न करनी है और मुझे कल भेजनी है आपको आज नहीं भेजनी है I know it is a little bit difficult आपको ये कल भेजनी है और सुनानी है मुझे ठीक है I hope कि आपको ये पोयम जो है समझ में आई होगी Take care and have a nice day